तो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका टू दिस रिवीजन सेशन, जहां हम रिवाइज करेंगे ग्रुप ऑडिट। ग्रुप ऑडिट बोल लो या audit of consolidated financial statement बोल लो। सबसे पहले तो एक बात बताओ, जरूरी है क्या? अरे जरूरी है क्या? मैंने कहा हाँ। अगर आपकी कोई सब्सिडरी है, कोई एसोसिएट है, कोई जॉइंट वेंचर है, बोलो मेरे साथ। अगर आपकी कोई सब्सिडरी है, एसोसिएट है, जॉइंट वेंचर है, प्यार से बोलो ऐसे जेवी। अगर आपकी जिंदगी में कोई ऐसे जेवी है तो आपको सीएफएस बनाना पड़ेगा, यानी इट इज कंपलसरी। कौन बोला? कौन बोला? 129 सबसेक्शन 3। अरे सर कैसे बनाएंगे, इसका ऑडिट कैसे कराएंगे? मैंने कहा वैसे ही जैसा अपना खुद का करते हो, जैसे आप अपने सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को प्रिपेयर करते हो, अडॉप्ट करते हो, ऑडिट कराते हो, वैसे ही सीएफएस का भी कर लेना, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और शेड्यूल 3 लगा लेना। ठीक है सर। सर अगर किसी कंपनी के पास एग्जेम्पशन है, किसी कंपनी के पास एग्जेम्पशन है कि सीएफएस बनाने की नीड नहीं है, तो वो क्या करेगी? वो शेड्यूल 3 के डिस्क्लोजर दे तो काम चल जाएगा। और ऐसी एग्जेम्पशन आ जाती है अगर आप कोई इंटरमीडियरी सब्सिडरी हो, अगर आप कोई इंटरमीडियरी सब्सिडरी हो, जैसे कि ये वाला केस, हमारे पास कौन कौन है? अल्टीमेट होल्डिंग, फिर उसके बाद इंटरमीडियरी होल्डिंग, फिर इसके नीचे कोई इंटरमीडियरी सब्सिडरी और लास्ट में एक और सब्सिडरी। तो एक बात बताओ, क्या इसको ये सीएफएस बनाने की जरूरत है? हाँ, क्योंकि इसके पास ये सब्सिडरी है तो इसको सीएफएस बनाने की जरूरत है। बट मैंने कहा तीन केसेस हैं, तीन केसेस हैं, अगर ये तीनों कंडीशंस पूरी हो जाए तो हम इसको एग्जेम्पशन दे देंगे। पहली चीज, हमारा इसमें 60% शेयर, ये जो कंपनी है ये पेरेंट कंपनी है, ठीक है, ये जो पेरेंट कंपनी है इसका सब्सिडरी में कितना शेयर है? 60% शेयर है। ये जो एनसीआई है ना, एनसीआई का शेयर कितना है sir? 40%, that is the other member. तो जो अदर मेंबर्स हैं हमने उनको इन्फॉर्म कर दिया और उनको कोई ऑब्जेक्शन नहीं, उनको कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, उनको कोई आपत्ति नहीं है कि अगर हम इसमें नहीं भी बनाएं तो भी काम चलेगा। ठीक है sir. Plus it is not listed, ना कल लिस्टेड होने वाली है, neither it is listed right now, neither it is in the process of listing. And last point is, जो ऊपर वाली एंटिटी है, या तो कोई होल्डिंग कंपनी या कोई अल्टीमेट होल्डिंग कंपनी, ये लोग अपनी क्या बना रहे हैं, ये लोग अपनी सीएफएस बना के चल रहे हैं। ये ऊपर वाले सीएफएस बनाते हैं as per the accounting standard और रजिस्ट्रार के साथ फाइल करते हैं। तो अगर इनमें से कोई भी कंडीशन नहीं, सारी कंडीशन, अगर सारी कंडीशंस पूरी होंगी तो ही आप कहोगे कि हमें सीएफएस बनाने की जरूरत नहीं। So conditions are very simple, it is a wholly और पार्शियली ओन्ड सब्सिडरीज, एंड जो बाकी मेंबर्स हैं, बाकी मेंबर्स हैं उनको हमने बता दिया, दैट इज द एनसीआई, उनको हमने बताया, उनको कोई आपत्ति नहीं है, इन राइटिंग बताया, प्रूफ ऑफ डिलीवरी भी है, they don't have any objection to the same. Second, it is neither listed not in the process of listing. And third, जो ऊपर वाले हैं दैट इज द होल्डिंग और अल्टीमेट होल्डिंग, वो लोग अपने सीएफएस बना के आरओसी के साथ फाइल करते हैं। इसी तरह अगर कोई इन्वेस्टमेंट एंटिटी है जैसे कि म्यूचुअल फंड, इसकी सर क्या, इसकी नीयत क्या है, क्या ये एंटिटीज में जो शेयर्स में पैसा लगाती है वो अपनेपन के लिए लगाती है या दूसरों के लिए लगाती है? सर दूसरों के लिए लगाती है। हम जैसे म्यूचुअल फंड होल्डर्स के लिए ये पैसा लगाती है तो अल्टीमेटली इसका पैसे लगाने का मोटिव सब्सिडरी पालना नहीं है, पैसा कमाना है, पैसे कमाना है, इन्वेस्टमेंट से पैसे कमाना है। दैट इज इसको कंसोलिडेशन की जरूरत नहीं है। तो ये कहता है इन्वेस्टमेंट एंटिटी कौन है, जो आपसे पैसे लेती है कि हम आगे डिफरेंट डिफरेंट शेयर्स में पैसे लगाएंगे। क्यों लगा रही है? ताकि शेयर्स की वैल्यू बढ़े, शेयर से डिविडेंड आए। That means returns from capital appreciation, investment income और both. And third point is ये अपनी शेयर्स को कैसे वैल्यू करती है, फेयर वैल्यू बेसिस पे, फेयर वैल्यू थ्रू पीएनएल। तो इन तीन कंडीशंस के पूरे होते ही इन्वेस्टमेंट एंटिटी है एंड इसको सीएफएस बनाने की जरूरत नहीं है। बट सर अगर इन्वेस्टमेंट एंटिटी के ऊपर कोई होल्डिंग कंपनी है तो इसको सीएफएस बनाने पड़ेंगे, अनलेस ये होल्डिंग कंपनी भी कोई इन्वेस्टमेंट एंटिटी है। अब सर इसके बाद हमने एग्जांपल डिस्कस किया था, इसको बस आप रीड करके चलेंगे और कुछ करने की जरूरत नहीं है। Then comes the topic of responsibility of parent. अब सर पेरेंट का काम क्या था? मैंने कहा पेरेंट की जो मैनेजमेंट है उसका काम है सीएफएस बनाना। सीएफएस मतलब एक पेरेंट होगा, कुछ सब्सिडरी होंगी, कुछ एसोसिएट होगा, कोई जॉइंट वेंचर होगा, इन सबको मिला के सीएफएस बनेगा। तो इन सबको मिलाने के लिए पता भी तो होना चाहिए मिलाना क्या है, इंग्रेडिएंट्स क्या है। तो मैंने कहा सबसे पहले कंपोनेंट्स को आइडेंटिफाई करो, तू मेरा कंपोनेंट, तू मेरी कंपोनेंट, आजा बनाएंगे सीएफएस। तो मैंने कहा हमने कंपोनेंट को आइडेंटिफाई किया और उनको बोला हमको अपनी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन दो, obtain accurate and complete financial information. Component मिल गए, उनकी इंफॉर्मेशन मिल गई, हम हैं तो क्या सबको मिला दे? मैंने कहा नहीं, मिलाने से पहले एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी। सर कौन सी adjustment? Consolidation adjustment. Consolidation adjustment दो तरीके की होती है, क्या क्या होती है? एक तो वो जो कंपोनेंट हो सकता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वाला हो, हम है इंड एएस वाले, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से इंड एएस पे लाओ, गैप एडजस्टमेंट करो। दूसरा क्या करना है, मैंने कहा हारमोनियम बजाना है, यानी हार्मोनाइजेशन ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी। उसकी अकाउंटिंग पॉलिसी अलग है, हमारी अलग है, हार्मोनाइज करो तभी मिला पाओगे। तो मैंने कहा दोनों कंसोलिडेशन एडजस्टमेंट्स कर लेना, हार्मोनाइजेशन ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी और gap adjustment. Come on, harmonisation of accounting policy and gap adjustment. जब आपने एडजस्टमेंट्स कर लिया आपका काम खत्म। अब सर दो पॉइंट्स आप भूल जाओगे, दो पॉइंट्स आप भूल जाओगे क्योंकि इन इंड एएस को भी आप तमीज से पढ़ते तो हो नहीं। सर ये कौन से दो इंड एएस है, 108 और 24, तो इनको ध्यान रखना, रिलेटेड पार्टीज का डिस्क्लोजर प्रॉपर होना चाहिए, सेगमेंट रिपोर्टिंग प्रॉपर होनी चाहिए। अब आता है सर अगला सवाल, एज अ ऑडिटर हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? मैंने कहा हमेशा सेम ऑब्जेक्टिव होता है, रीजनेबल अश्योरेंस लो, ओपिनियन दो, रीजनेबल अश्योरेंस लो, ओपिनियन दो। तो यहां पे भी यही है, रीजनेबल अश्योरेंस लेंगे, सेटिस्फाई होंगे कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के हिसाब से बने। एक बार ये सेटिस्फेक्शन मिल गई तो ओपिनियन दे देंगे कि वो ट्रू एंड फेयर व्यू देते हैं। फिर 143 1 में इंक्वायरी करेंगे, 143 3 की रिपोर्टिंग करेंगे। कम ऑन, 143 1 में इंक्वायरी करेंगे, 3 3 की रिपोर्टिंग करेंगे। एंड लास्ट में बड़ा ही अजीब पॉइंट, ये सेटिस्फाई करेंगे कि भाई हाँ इनको नीड थी, इनको नीड थी, पेरेंट को नीड थी सीएफएस बनाने की। अब सर लास्ट पॉइंट आता है मटीरियलिटी। मटीरियलिटी क्या है? ये मटीरियलिटी मटीरियलिटी क्या है? ये मटीरियलिटी मटीरियलिटी क्या है?
क्या है सर, मटीरियलिटी तो 320 में निकालते हैं ना, ये सीएफएस में क्यों डाला टॉपिक? मैंने कहा काम का टॉपिक है, ध्यान से सुन लो बाबू। ये जो मटीरियलिटी है ना, यहाँ पे दो मटीरियलिटी निकलेगी। जैसे एक तालाब में कैसी मछली होती है, एक बड़ी मछली होती है, एक छोटी मछली होती है। यहां भी दो मटीरियलिटी निकालेंगे, एक बड़ी मटीरियलिटी, एक छोटी मटीरियलिटी। क्या आप बात कर रहे हो सर? हाँ, ये जो बड़ी मटीरियलिटी है ना, ये पूरे कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की मटीरियलिटी, इसका नाम रखा ग्रुप मटीरियलिटी, क्योंकि बड़ी मटीरियलिटी दो काम करेगी। सर क्या? एक तो जो आपके कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की एडजस्टमेंट्स है ना, जो भी हम पढ़ते हैं permanent adjustment, current period adjustments, yes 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 yes, उनको ऑडिट करने में काम आएगी। क्या बात समझ आई? हाँ सर। दूसरी चीज, हर कंपोनेंट मटेरियल नहीं होता, हर सब्सिडरी मटेरियल नहीं होती, तो ये आइडेंटिफाई करने के लिए कि कौन से कंपोनेंट्स मटेरियल है, किनका हमें ध्यान रख के चलना है एज अ ऑडिटर, उसमें हेल्प करेगी। तो दोनों काम क्या क्या होगा, एक तो कंसोलिडेशन एडजस्टमेंट्स ऑडिट करने में, दूसरा मटेरियल कंपोनेंट्स आइडेंटिफाई करने में। अब जब कोई कंपोनेंट मटेरियल है तो उसका ऑडिट होना चाहिए, तमीज से नहीं होना चाहिए? सर होना चाहिए। तो उसका जो ऑडिटर है, कंपोनेंट का जो ऑडिटर है, उसको आप उसकी इंडिविजुअल मटेरियलिटी बताओगे, उसके इंडिविजुअल कंपोनेंट्स की मटेरियलिटी बताओगे, इसको कहते हैं छोटी मटेरियलिटी। तो बड़ी, बड़ी मटेरियलिटी से ये पता चला कौन सा कंपोनेंट मटेरियल है। अब जो मटेरियल कंपोनेंट है उसकी अलग मटेरियलिटी निकलेगी based on its own financial statement, जिसको बोलते हैं छोटी मटेरियलिटी। अब आप कंपोनेंट के ऑडिटर को वो कम्युनिकेट करोगे और फोन रखने से पहले चेक कर लेना, फोन रखने से पहले चेक कर लेना क्या वो इंडिपेंडेंट है, कोड ऑफ एथिक्स से कंप्लाई करता है या नहीं। You got the point और नॉट? Yes sir. तो मटीरियलिटी वाले पॉइंट बड़े सिंपल है, बड़ी मटीरियलिटी, छोटी मटीरियलिटी। बड़ी मटीरियलिटी ग्रुप मटीरियलिटी, जिसका काम क्या है, कंसोलिडेशन एडजस्टमेंट्स को ऑडिट करना। दूसरा ये आइडेंटिफाई करना कौन से कंपोनेंट के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स मटेरियल है। अब जिसके मटेरियल है उसके कंपोनेंट के ऑडिटर को कॉल करके उसकी खुद की मटीरियलिटी बताओ एंड साथ ही साथ कंफर्मेशन ले लो तो इंडिपेंडेंट है ना, पूछ लेंगे सर। अब सर एक बात बताओ, क्या बताएं, अगर कंपोनेंट के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में कोई मॉडिफिकेशन हो रही है, कंपोनेंट के ऑडिटर ने कोई मॉडिफिकेशन करी, तो क्या हम, हम भी अपनी रिपोर्ट को मॉडिफाई करें? मैंने कहा नहीं, हम अपनी रिपोर्ट को मॉडिफाई नहीं करेंगे। सर क्यों, क्यों नहीं करेंगे? मैंने कहा बात समझना, हो सकता है जो कंपोनेंट के लिए मटेरियल हो, हो सकता है जो कंपोनेंट के लिए मटेरियल हो वो हमारे पूरे कंसोलिडेशन के लिए मटेरियल नहीं। जो कंपोनेंट के लिए मटेरियल है वो कंसोलिडेशन के लिए मटेरियल नहीं। तो इस पॉइंट को ध्यान में रखते हुए आप उस मटेरियलिटी को इग्नोर भी कर सकते हो। You need to consider your consolidated financial statement की materiality when considering such modification. अब सर एक बात बताओ, क्या एज अ ऑडिटर मुझे ऑडिट प्लान करना पड़ेगा? करना पड़ेगा। प्लानिंग होती क्या है? Planning is nothing but the planning the nature, timing and extent of audit procedure. मैंने कहा उससे पहले तुम पहले समझ तो लो, सीधा जाके ऑडिट प्रोसीजर कर डालोगे क्या? नहीं सर, पहले हम सिलेबस को समझेंगे फिर पढ़ाई करेंगे, राइट? तो पहले हम ग्रुप को समझते हैं, उसकी अकाउंटिंग पॉलिसी को समझते हैं। Let's understand the GAAP. GAAP का क्या मतलब है? ग्रुप और उसकी accounting policy. Understand the group structure and group wide controls, understand the group's accounting policy. जब ये दोनों चीजें समझ आ जाएंगी तो समझ आ जाएगा कितना काम लगेगा। Determine and program the nature, timing and extent of audit procedure. और सारा काम खुद नहीं करना, सब्सिडरीज के ऑडिटर हैं, कंपोनेंट के ऑडिटर हैं, so you can use the work of other auditor, but उसके लिए कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा। क्या यहां तक सारे पॉइंट क्लियर है? हाँ सर। फिर आता है topic about the completeness of component. कैसे इंश्योर करें सारी सब्सिडरीज और एसोसिएट्स आ गए? मैंने कहा तुमको टेंशन नहीं लेनी, मैनेजमेंट को लेनी है। तो मैनेजमेंट से समझो, मैनेजमेंट से समझो उनका क्या प्रोसीजर है ऑफ आइडेंटिफाइंग द कंपोनेंट। क्या उनको इस बार पिछली बार के कंपैरिजन में कोई नया कंपोनेंट मिला या कोई पुराना कंपोनेंट कंसोलिडेशन के बाहर चला गया। अब आप अपने खुद के वर्किंग पेपर्स देख सकते हो कि पिछली बार आपको कौन-कौन से कंपोनेंट मिले थे। क्या ये तीनों पॉइंट क्लियर है? हाँ सर। अब कोई कंपोनेंट बनता कैसे है, कोई सब्सिडरी बनती कैसे, लॉजिकल वाले पॉइंट्स पे आ जाओ। हम जब इन्वेस्टमेंट करते हैं, वेरी गुड, जॉइंट वेंचर करते हैं, जॉइंट अरेंजमेंट करते हैं, या फिर कोई अदर अरेंजमेंट करते हैं जिसमें वो हमारी एसोसिएट बन जाए, या फिर there could be a change in the share holding. तो ये सब चीजें आप देख के चल सकते हो। अब आती है permanent consolidation adjustment, current period consolidation adjustment. Very very easy. FR पढ़ा है? हाँ। अच्छा, एफआर में जो आप गुडविल निकालते हो वो परमानेंट है, जो एनसीआई निकालते हो वो भी परमानेंट है, प्लस आपकी एनसीआई में जो चेंजेस होते हैं ना in the change in share holding वो भी परमानेंट है। Very good. अब किसी एंटिटी में गुडविल आई, किसी में कैपिटल रिजर्व, तो क्या करूं? जो बैलेंस शीट का फेस है उस पर तो उनको आप नेट ऑफ कर सकते हो, बट नोट्स टू अकाउंट्स में आपको उनको अलग-अलग दिखाना पड़ेगा। अब आती है करंट पीरियड कंसोलिडेशन एडजस्टमेंट, इसकी हमने पेयरिंग की थी। सर क्या सब्सिडरी ने होल्डिंग को लोन दिए तो इसको क्या बोलते हैं? इंट्रा ग्रुप इंडेटनेस। ग्रुप के अंदर अंदर ही इंडेटनेस खेल रहे हैं, और फिर पेरेंट ने इसको इंटरेस्ट दिया तो उसको एलिमिनेट करेंगे। तो ये कहता है इंट्रा ग्रुप इंटरेस्ट पेड और रिसीव्ड, इंट्रा ग्रुप इंडेटनेस, दोनों रिलेटेड पॉइंट्स हो गए, हो गए सर। अगला पॉइंट क्या है, इसने इसको एसेट भेजा, किसने किसको, किसी ने भी किसी को भेजा होगा ग्रुप में, ठीक है, हमको क्या फर्क पड़ता है। तो अगर किसी ने किसी को एसेट भेजा और उस पर कोई प्रॉफिट था तो वो प्रॉफिट तो अनरियलाइज्ड है ना एक्चुअल में, एक्चुअल में वो प्रॉफिट रियलाइज थोड़ी हुआ है, वो एसेट तो अभी भी ग्रुप का पार्ट है। तो अगर कोई अनरियलाइज्ड प्रॉफिट है on the transfer of assets, उसको आप एलिमिनेट करोगे। जैसे ही एलिमिनेट करोगे डेफर टैक्स निकल के आएगा, तो डेफर टैक्स को कंसीडर कर लेना। And last point was the two adjustment that we discussed earlier, harmonisation of accounting policy and gap adjustment. इसके अलावा ये दो पॉइंट्स हमने और डिस्कस किए थे, इनको प्लीज प्लीज रीड करना। इन पे हमने क्वेश्चन भी डिस्कस किया क्वेश्चन बैंक में कि सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शन जो होती है बिटवीन द कंपोनेंट की बैलेंस शीट डेट 31 दिसंबर और 31 मार्च जो हमारी सीएफएस की डेट है, उन सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शन को भी कंसीडर करके चलना है। अच्छा सर एक बात बताओ, कंपोनेंट के जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है और जो सीएफएस है इसके बीच में डेट गैप कितना हो सकता है? तो ये कहता है अगर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की बात करो तो 6 मंथ्स, इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स की बात करो तो 3 मंथ्स, 3 मंथ से ज्यादा का गैप नहीं हो सकता। अब ये वाला पॉइंट पे भी icai खेलता है सर, क्या सीएफएस में आपको क्या इंफॉर्मेशन अलग से दिखाने की जरूरत है? तो ये कहता है आपकी जितने भी एंटिटीज है ना जो सीएफएस का पार्ट है, सबका आप दिखाओ क्या एक तो net assets, that is the assets minus liability, उनके नेट प्रॉफिट्स और ओसीआई, टीसीआई नहीं, टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम नहीं, ओसीआई, अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम। तो नेट एसेट्स दिखाया, ओसीआई दिखाया और क्या दिखाया, पीएनएल दिखाया, प्लस उसका शेयर दिखाओ to the consolidated figure, that is the share of the consolidated net assets, share of the consolidated PNL, share of the consolidated OCI. बस इतनी सी बात ध्यान रखनी है। अब सर कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन है जो एसएफएस में तो आती है बट सीएफएस में नहीं आती। बड़ी अजीब इंफॉर्मेशन है, बोलो मेरे साथ, बड़ी अजीब इंफॉर्मेशन है, अजीब और गरीब इंफॉर्मेशन है। सर क्या है इसमें? ये बात करते हैं कुछ बोनस शेयर्स की, पता नहीं क्यों करते बट करते हैं। कहते हैं बोनस शेयर्स करके कुछ होता है, तो वो जो बोनस शेयर्स आपने कैसे दिए, किसका क्या क्या सोर्स से आपने बोनस शेयर्स दिए, वो आपको एसएफएस में बताना है, सीएफएस में नहीं। तो मैंने कहा शेयर्स वाले दो पॉइंट ध्यान रखेंगे, बोनस शेयर्स जो फ्री में दिए, दूसरे शेयर्स जो पैसे लेके दिए, उस पैसे का जो अनयूटिलाइज्ड पार्ट है ना, वो आपने कहां रख रखा है वो आप बताओगे। तो द अनयूटिलाइज्ड मनी वो आपने डिस्क्लोज करना है कहां इन्वेस्ट कर रखा है। तो शेयर से पैसा लिया, उसके बाद आप बोलो हमने इसको बाहर भेज दिया, फॉरेन में भेज दिया। तो फॉरेन में जब भेजोगे तो तीन तरीके की आपने चीजें डिस्क्लोज करनी है। पहली चीज, जो भी आपने इंपोर्ट्स करे हैं सीआईएफ बेसिस पे, सीआईएफ क्या था? Cost insurance freight, come on, cost insurance freight. तो जो भी इंपोर्ट्स करे सीआईएफ बेसिस पे वो बताओ किस चीज के इंपोर्ट किए, आरसीसी, रॉ मटेरियल, कोई कैपिटल गुड हो गया, कोई आपका अजीब सा नाम क्या था, components, components and spare parts हो गया। अब ये जो आपने इंपोर्ट करके यूज किया, कम ऑन, ये जो आपने इंपोर्ट करके यूज किया अपनी प्रोडक्शन में, वो बताओ कितना आपने इंपोर्टेड यूज किया, कितना इंडिजिनस यूज किया, इंडिया वाला यूज किया। बड़ी अजीब अजीब चीजें पूछ रहे हैं, पता नहीं क्यों, बट मजा आ रहा है इनको। ये कह रहे हैं जो इंपोर्टेड माल है उसकी वैल्यू बताओ, जो इंडिया वाला माल है उसकी वैल्यू बताओ और उनका परसेंटेज बताओ टू द टोटल कंजम्पशन। सब जानना है इनको, अलग ही उत्सुकता है, ठीक है सर। एंड अगली चीज कह रहा है ये तो गुड्स की बात हुई, सर्विसेज के लिए भी पेमेंट की एक्सपेंडिचर। मैंने कहा, कह रहा है एक्सपेंडिचर बताओ इन द फॉरेन करेंसी, किसको लेके, about the royalty, know how etcetera. पांच पॉइंट हो गए, ठीक है। तो पहले क्या करा, इक्विटी के दो पॉइंट डिस्कस करे, तीसरा हमने खर्चों की बात करी जो हमने फॉरेन में किए हैं, फॉरेक्स में किए हैं। अब लास्ट पॉइंट सर बड़ा छोटा पॉइंट है तो उसका डिस्क्लोजर देख लेना, एमएसएमई, माइक्रो स्मॉल मीडियम, नाम ही छोटा है, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज वाला जो डिस्क्लोजर होता है, एमएसएमई डेवलपमेंट एक्ट 2006। क्लियर क्लियर सर। फिर ये रिटर्न रिप्रेजेंटेशन, ये उन्हीं चीजों को लेके जिसके लिए मैनेजमेंट ने क्या दी थी, रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो पेरेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी उसी को लेके रिटर्न रिप्रेजेंटेशन आपने ले ली। अब स्टार्ट होता है रिपोर्टिंग वाला पार्ट, मैं इसको मानता हूं सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे इजी। सर ऐसा क्यों, कुछ है ही नहीं। देखो क्या कहेगा, पेरेंट का auditor is also the auditor of the component, दोनों का ऑडिटर सेम है। तो ऑडिटर चेक क्या, चेक क्या करता है, क्या financial statement as per the FRF बने, as per the accounting standard बने, नहीं, देयर इज अ डेविएशन। अगर डेविएशन है तो मॉडिफाई करो एज पर एसए 705, नहीं है तो से they give a true and fair view, किसका, बैलेंस शीट का, पीएनएल का, कैश फ्लो का, खत्म कहानी। अब सर पेरेंट का ऑडिटर अलग है, सब्सिडरी का ऑडिटर अलग है, तो क्या मुझे यूज करना पड़ेगा work of other auditor? Yes, SA 600 will be applicable. But मैंने आपको क्या कहा था, अगर चार बच्चे मिलके प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाते हैं तो क्या चारों का नाम आना चाहिए? हाँ, चारों का नाम आना चाहिए सर, चारों का नाम आना चाहिए। तो इसी तरह आपको बताना पड़ेगा कितना काम सब्सिडरी के ऑडिटर ने किया। What is the magnitude of work which is done by the subsidiary auditor? Sir कैसे बताऊं, कौन सा पैरा हेल्प करेगा? Other matter para S A seven zero six. बोलो मेरे साथ, other matter para S A seven zero six. अब सर मैं कैसे बताऊं? तो या तो आप एग्रीगेट अमाउंट बता दो कि इसने इतना काम किया, या इसको इन परसेंटेज टर्म्स बता दो। Sir percentage of total assets, total revenue, cash flows. Come on, total assets, total revenue, cash flows, जो भी एसेट्स, रेवेन्यूज और कैश फ्लोज है उसके परसेंटेज टर्म्स में आप बता सकते हो। अब आपका अगला सवाल, सर ये जो एसेट्स हैं, ये जो रेवेन्यूज हैं, ये जो कैश फ्लोज हैं, ये बिफोर कंसोलिडेशन एडजस्टमेंट या आफ्टर? मैंने कहा बिफोर। आपने इसमें बिफोर कंसोलिडेशन एडजस्टमेंट लेने हैं, आपने इसमें आफ्टर नहीं लेना। ठीक है सर। एंड लास्ट पॉइंट बड़ा सिंपल था, अगर मैं इस तरह से दूसरों के काम को रेफर कर रहा हूं, क्या इसका मतलब यह है एज अ ऑडिटर मैं अपनी रिपोर्ट को क्वालिफाई कर रहा हूं? कह रहे नहीं नहीं नहीं, ये क्वालिफिकेशन नहीं, it is just a indication. बोलो मेरे साथ, it is not a qualification, it is a indication of the divided responsibility between the parent का ऑडिटर एंड द सब्सिडरी का ऑडिटर। अब सर एक बात बताओ, मेरे जो कंपोनेंट है ना, मेरा जो कंपोनेंट है, ये कंपोनेंट इंडिया का नहीं है, यूएस वाला है। ओ यूएस वाला है, हाँ। अब इंडिया में इंड एएस चलता है, सब्सिडरी यूएस गैप के हिसाब से बनी हुई है, तो क्या करें? गैप कन्वर्जन, याद है, गैप कन्वर्जन करनी पड़ेगी। तो गैप कन्वर्जन के दो तरीके, क्या ये जो यूएस के फाइनेंशियल स्टेटमेंट है इनका ऑडिट तो ऑडिटर ने ऑलरेडी कर दिया, हाँ, तो इसी ऑडिटर को बोल तूने ऑडिट तो कर दिया ना, जरा कन्वर्ट करके दे दे, ठीक है, बोला ऑडिट तो कर दिया, जरा कन्वर्ट करके दे दे, ऑडिट वाले बाबू जरा कन्वर्ट करा दो। तो हमने इनको बोला कन्वर्ट करके दे, तो ये कहता है यार कैसे करूं, मुझे तो इंड एएस आता ही नहीं। मैंने कहा देंगे ना तेरे को, हम तेरे को इसकी गाइड देंगे, गाइड का नाम है गैम, ग्रुप अकाउंटिंग मैनुअल। हम आपको ग्रुप अकाउंटिंग मैनुअल देंगे, उससे आप यूएस गैप से इंड एएस में कन्वर्ट करके दो ना। तो कहता ठीक है। अगर ये बोल दे नहीं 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 ठीक नहीं है, तो फिर हम क्या करेंगे, हम मैनेजमेंट को बोलेंगे, हम एंटिटी को बोलेंगे, उसकी मैनेजमेंट को बोलेंगे भाई तुम ही कन्वर्जन करो, तुम ही इसका कन्वर्जन करो, और जो भी कन्वर्जन होगी उसको एज ऑडिटर आप चेक करके चलोगे। तो यही दो बातें यहाँ लिखी हुई हैं कि अगर उसने गैम यूज किया है तो आप चेक करो एज ऑडिटर की गैम ठीक है कि नहीं। अगर उसने गैम यूज नहीं किया, एंटिटी खुद कन्वर्जन कर रही है, तो आप as auditor conversion adjustments देखोगे। सर अगर कोई कंपोनेंट ऑडिट नहीं हुआ तो अपनी रिपोर्ट को मॉडिफाई कर दे। मैंने कहा भूल के भी मत करना, भूल के भी मत करना, you have to consider a possible modification. Possible modification क्यों? क्योंकि आपको एविडेंस नहीं मिला एंड आप कंसीडर करोगे मटीरियलिटी। इसको ये किस तरह से लिखते हैं, consider both the qualitative as well as the quantitative factors when determining the modification as per SA 705। तो यहां आपका 18 मिनट्स 30 सेकंड्स में पूरा का पूरा revision of audit of CFS complete होता है। I hope you enjoyed this class, I hope you enjoyed the revision. And बस मैं आपको एक छोटी सी बात और कहूंगा, फिर टाटा बाय बाय।
Push harder than yesterday if you want a better tomorrow. कल जो मेहनत की, अच्छा किया, गुड, करनी चाहिए, बस आज थोड़ी सी और एक्स्ट्रा करेंगे, आज थोड़ी सी और एक्स्ट्रा करेंगे ताकि कल और बेहतर हो सके, ताकि कल और बेहतर हो सके। So thanks a lot, thanks a lot everyone for attending today's session. I enjoyed, I hope you all enjoyed too. इसी तरह खुशी से मन लगा के पढ़ते रहो, क्योंकि खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। मेक श्योर जो भी क्वेश्चन थोड़े बहुत मैंने होमवर्क में दिए हैं, प्लीज आप उनको अच्छे से प्रैक्टिस करके चल रहे हैं। एंड यस, कल मिलते हैं कल की क्लास में, तब तक के लिए हमें राही ऑडिट के फिर मिलेंगे। चलते चलते।